आइए हम मिलते हैं सुपर स्पेशलिटी modern homeopathy चिकित्सा पद्धति के आविष्कारक Dr. Arpit Chopra Jain से, जिन्हें इस चिकित्सा पद्धति के आविष्कार के लिए लगातार दो बार एक्सीलेंस अवार्ड सहित कई अन्य अवार्ड से सम्मानित किया गया है, और जानते हैं उनसे modern homeopathy दवाइयों के सर्वाइकल कैंसर पर असर के बारे में।
नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Arpit Chopra Jain, MD homeopathy and director of Arogya super speciality modern homeopathy clinic Indore and working as critical and surgical disease specialist as a modern homeopath. दोस्तों, आज आपने कहानी सुनी एक बहुत ही कॉमन कैंसर जो कि महिलाओं में पाया जाता है, सर्वाइकल कैंसर से पीड़ित एक पेशेंट मिसेस जमीला जी, जो कि सुल्तानपुरी दिल्ली की रहने वाली है और एक ऐसे कैंसर से पीड़ित जिस वक्त की तकलीफ के बारे में अगर हम बात करें, जैसा कि उन्होंने अपने शब्दों में भी बताया कि लॉकडाउन का समय था, उन्हें एक्सेसिव ब्लीडिंग की प्रॉब्लम होने लगी अप्रैल 2020 के आसपास जब हमारे देश में लॉकडाउन था, और उस स्थिति में उन्होंने कुछ लोकल ट्रीटमेंट लेने की कोशिश की, पर केवल ब्लीडिंग का ट्रीटमेंट लेकर वो कहीं ना कहीं से उस बात से संतुष्ट नहीं हो पा रहे थे, इसलिए उन्होंने उसकी जांच कराना चालू किया। और जैसे ही उन्होंने पैप स्मीयर जांच कराई तो सर्वाइकल कैंसर की जो पुष्टि उनके रिपोर्ट्स में आई, उसके कारण वो काफ़ी घबरा गए, क्योंकि लॉकडाउन का समय एक ऐसा समय जिसमें कह सकते हैं कि हमारे देश के लगभग अधिकतर हॉस्पिटल कोविड इन्फेक्शन के मैनेजमेंट में लगे हुए थे, और उस समय अगर किसी पेशेंट को एडमिट होना है तो लगभग उनके लिए बहुत ही विषम स्थिति का सामना करने के लिए मजबूर होने की स्थिति बन रही थी। तो दोस्तों, उसी टाइम पर उन्होंने किसी भी तरीके से पता किया तो लगभग सब जगह यही बताया गया कि आपको एक स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल का जो ट्रीटमेंट होता है कि अगर ये कैंसर, अगर सर्वाइकल कैंसर के रूप में डिटेक्ट हुआ है, squamous cell carcinoma of the cervix, ये जो उन्हें डिटेक्ट हुआ था, उसके कारण उन्हें बताया गया था कि आपको आगे जाकर इसे ऑपरेट करना पड़ेगा और हो सकता है कि आपको Chemotherapy, रेडियोथेरेपी के बावजूद भी इस बात की कोई श्योरिटी नहीं है कि ये वापस नहीं आ सकता। और दोस्तों, चूंकि उनके दिमाग में एक डर और बैठा था, इनके जो पिताजी थे उनको भी पूर्व में गॉल ब्लैडर के आसपास का कोई कैंसर हुआ था, जिसके कारण उन्होंने बिना किसी ऑपरेशन का एक Chemotherapy का कोर्स कराया था और उस Chemotherapy के 4 महीने के बावजूद भी वो अपने पिता को बचा नहीं पाए। और इस कारण से उनके दिमाग में एक जो डर बैठ गया था कि कैंसर का अगर ट्रीटमेंट होता है, अगर किसी प्रकार से सर्जरी होती है, Chemotherapy होती है, हो सकता है कि कोई साइड इफेक्ट हो। और चूंकि उनका पूर्व का जो एक्सपीरियंस था अपने पिता के बारे में कि उन्होंने Chemotherapy के बाद अपने पिता को जो खो दिया था, उस बात का डर उन्हें इस बात के लिए प्रताड़ित कर रहा था कि कहीं कुछ ऐसा हमारी माँ के साथ ना हो जाए। और दोस्तों, इसी कारण से उन्होंने जब ये विकल्प ढूंढा कि हम कोई ऐसा ट्रीटमेंट ले सकते हैं जिसमें हमको ऑपरेशन नहीं कराना पड़े, Chemotherapy नहीं कराना पड़े, रेडियोथेरेपी की आवश्यकता ना पड़े और हमारा पेशेंट भी ठीक हो जाए, तो दोस्तों, इस कारण से उन्होंने इंटरनेट पर जाकर सर्च किया। चूंकि Arogya super speciality modern homeopathy clinic जो मेरा क्लिनिक है उसमें हम लोग सबसे ज़्यादा कैंसर के ऊपर अभी काम कर रहे हैं और काफ़ी सारे क्योर्ड पेशेंट के डेटा हमने यूट्यूब के चैनल पर अपलोड कर रखे हैं, जो कि एक्चुअल पेशेंट के डेटा है। उनके विधिवत reports, pre reports and post report के आधार पर आप उनके बारे में समझ सकते हैं, उनके शब्दों से उनकी व्याख्या कर सकते हैं और कहीं ना कहीं मेडिकली वो सभी केस प्रूव हो चुके हैं कि उन पेशेंट्स ने कैंसर पर किस तरीके से super speciality modern homeopathy concept treatment का फायदा लेकर बिना किसी Chemotherapy, बिना किसी रेडियोथेरेपी, बिना किसी Surgery और बिना किसी इम्यूनोथेरेपी के उन्होंने पूरी तरीके से विजय प्राप्त की थी। उन्होंने भी लगभग उन्हीं पेशेंट्स का डेटा अपने अध्ययन में लिया और उस पर काफी डीप स्टडी किया, उन पेशेंट से बात भी की। उनका एक शब्द था जो उन्होंने अपने डॉक्यूमेंट्री में बोला कि हमने ना केवल उस पेशेंट्स का डेटा देखा बल्कि उन पेशेंट से बात भी की ताकि हमें पता चले कि वो पेशेंट पूरे ओरिजिनल पेशेंट थे, एक्चुअल पेशेंट थे और वो सही मायनों में अपने बारे में जो भी उन्होंने बताया वो पूरा यथार्थ के साथ सच था। और दोस्तों, ये जो सच्चाई थी उन्होंने कहीं ना कहीं इस बात को एक्सेप्ट किया और उन्होंने लॉकडाउन के टाइम पे जब कह सकते हैं कि मेरी जो क्लिनिक थी उस समय चूंकि गवर्नमेंट प्रोटोकॉल के कारण हमारी क्लिनिक बंद थी और मैं अपने घर के क्लिनिक से अपने सभी चूंकि पेशेंट्स जो भी होते हैं हमारे सभी क्रिटिकल पेशेंट्स होते हैं, सर्जिकल पेशेंट होते हैं, कैंसर के पेशेंट होते हैं, किडनी फेलियर के पेशेंट होते हैं, अस्पताल में गंभीर रूप से भर्ती मरीजों का उपचार या अन्य 300 प्रकार की बीमारियों का उपचार हम लोग सुपर स्पेशलिटी कंसेप्ट से modern homeopathy दवाइयों से करने की कोशिश कर रहे हैं, जिसके कारण हमारे पास ज्यादातर एंड स्टेज पेशेंट या फिर जिनकी लाइफ थ्रेटनिंग जो कंडीशंस हैं या फिर जो हर तरीके से जो फेलियर पेशेंट कह सकते हैं, जिनको मेडिकल साइंस से निराशा के रूप में अभी पता चल रहा है या फिर कह सकते हैं कि जिनके लिए सभी उम्मीदें खत्म हो गई है, इन पेशेंट्स के कारण हमारे ऊपर इस बात का प्रेशर भी रहता है, इस बात की उम्मीदें भी रहती है कि हम लोग उनके लिए कुछ अच्छा करें। और दोस्तों, करीब 3000 से ज़्यादा पेशेंट्स का डेटा जो ऑलरेडी इन सभी क्रिटिकल पेशेंट्स की कैटेगरी में जो सही हो चुके हैं उनके बारे में हमने यूट्यूब के चैनल के डॉक्यूमेंट्रीज के तौर पर अपने सोशल मीडिया के हमारे जो वेबसाइट्स हैं उन पे प्री एंड पोस्ट रिपोर्ट के आधार पर उन पेशेंट के डेटा को वेरीफाई करके सबमिट किया हुआ है। और इसी बात की पुष्टि के कारण उन्होंने जब हमसे लॉकडाउन में जब कॉन्टेक्ट किया तो हमने कुरियर के माध्यम से, चूंकि उस समय कुरियर भी बड़ी मुश्किल से हमें अवेलेबल हो रहे थे, हमने एक प्राइवेट कुरियर से टाई अप किया जो कि उस समय लॉकडाउन में भी सर्विस दे रहा था। लगभग इंदौर के सभी कुरियर उस समय असहज स्थिति में थे कि वो कब खुलेंगे उन्हें भी नहीं मालूम था। तो मिसेस जमीला को हमारी जो modern homeopathy दवाइयां हैं उसे हमने कुरियर के माध्यम से उन्हें घर तक भेजा। और दोस्तों, ये चमत्कार था super speciality modern homeopathy concept treatment का कि मिसेस जमीला ने 3 महीने का जो ट्रीटमेंट, जबकि मैंने उन्हें कहा था कि आप कम से कम 6 महीने का ट्रीटमेंट पूरा लीजिए, हमें पूरा विश्वास है कि जिस तरीके से काफी सारे पेशेंट कैंसर में पूरी तरीके से बाहर आए हैं, हम लोग आपकी परेशानी को भी पूरी तरीके से खत्म करेंगे और एक दिन बिल्कुल आपकी रिपोर्ट्स नॉर्मल दिखेगी। और दोस्तों, ये विश्वास हमारा था, ये विश्वास उनका था जो उन्होंने हमें एक्सेप्ट किया और कहीं ना कहीं इस बात का चमत्कार लागू हुआ। 3 महीने की पूरे ट्रीटमेंट के बाद उनकी जो cancer marker C A one twenty five, C E A, ये दो टेस्ट हमने कराए कैंसर मार्कर के, वो पूरी तरीके से नॉर्मल आए। उस समय उन्हें बड़ी खुशी हुई कि ये जो टेस्ट हैं पूरी तरीके से नॉर्मल आए। कि जब उनके पास ये डाटा था कि ये रिपोर्ट नॉर्मल आ चुकी है कैंसर मार्कर की, उसके बावजूद भी हमने उन्हें कहा कि आप अपनी जाकर सिटी स्कैन कराइए, सिटी एब्डोमेन कराइए या फिर सोनोग्राफी कराइए और एक बार फिर से पैप स्मीयर कराइए। तो दोस्तों उन्होंने एक बहुत ही बड़े renowned hospital Ram Manohar Lohia hospital, जो कि काफी बड़ा नाम है, जो कि काफी बड़ा हॉस्पिटल के रूप में काम कर रहा है, वहां पर जाकर अपनी पैप स्मीयर की रिपोर्ट कराई। और दोस्तों ये चमत्कार था जिसके बारे में वो जो आज तक डर रहे थे कि क्या पता वो होगा या नहीं होगा, जो डर था कि क्या वो कभी ठीक होगी या नहीं होगी, जो मन में विचार था कि कैंसर से वो वापस पलट कर वापस आ पाएंगी या नहीं आ पाएंगी। और दोस्तों ये जो modern homeopathy super speciality concept treatment का जो 3 महीने का जो ट्रीटमेंट था, इसका ये चमत्कार मिला कि जिस समय राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल में उनकी पैप स्मीयर बायोप्सी रिपोर्ट आई तो उस वक्त ये पता चला कि जो कैंसर स्क्वेमस सेल कार्सिनोमा के फॉर्म में जो सेल्स दिख रहे थे, जो आज से मई जून की उनकी जो रिपोर्ट थी उसमें ये पता चला था, इस समय केवल सेल्स की मेटाप्लेसिया के रूप में मौजूद है और इस समय कोई भी कैंसर का कंटेंट उन्हें उस रिपोर्ट में नहीं मिला। और ये दोस्तों उस रिपोर्ट की पुष्टि हुई कि इसमें कैंसर नहीं है। इस बात के लिए राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल ने फिर से उसे रीवेरीफाई भी किया और कहीं ना कहीं आखिरी में ये डिक्लेयर किया कि अब इन्हें किसी प्रकार की कैंसर की संभावना नहीं है और ये पूरी तरीके से कैंसर से मुक्त हो चुकी है। और ये वर्ड ऐसा था दोस्तों जो उन्होंने वहां पे सुना, तुरंत उन्होंने मुझे वहीं से फोन लगाकर बताया कि सर जो आपका विश्वास था, जो आपका प्रयास था और जो हमारी आपसे उम्मीदें थी वो आज पूरी हो गई। आपने 2 महीने पहले जो कैंसर मार्कर की रिपोर्ट्स कराई थी वो पूरी तरीके से नॉर्मल आ चुकी थी और आज जो हमने पैप्स स्मीयर की जो रिपोर्ट कराई है राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल से, वो पूरी तरीके से नॉर्मल आई है। और निश्चित तौर पर ये वो रिपोर्ट थी दोस्तों जिसका इंतजार हम भी कर रहे थे और कहीं ना कहीं उसके लिए जरूरी भी था। इस तरीके से एक और पेशेंट मिसेस अनीता व्यवहार जी ने, जिन्होंने केवल modern homeopathy treatment के उपयोग से अपनी पूरी ओवेरियन सिस्ट की गठान को पूरी तरीके से डिसॉल्व किया। इस तरीके से काफी अन्य बहुत सारे पेशेंट ने ना कि केवल फीमेल कैंसर रिलेटेड प्रॉब्लम या फिर without cancer related female problems के लिए modern homeopathy treatment का उपयोग लिया और निश्चित तौर पर उन्हें इस बात का फायदा मिला। इस बात की पुष्टि हमारे वेबसाइट पे या यूट्यूब पे जाकर आप इसके बारे में समझ सकते हैं, उनके बारे में जान सकते हैं। इसी उम्मीद के साथ कि आप सभी खुश रहें, मस्त रहें, modern homeopathy को ज्यादा से ज्यादा लोगों को प्रेरित करें। मैं Dr. Arpit Chopra Jain, Aarogya super speciality modern homeopathy clinic. Thank you, नमस्कार।